Hello guys, welcome to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आज आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ वीडियो जिसमें हम देखने वाले हैं जिन भी स्टूडेंट ने दिल्ली यूनिवर्सिटी सोल में एडमिशन लिया है और Semester 1 की एग्जाम होने वाली है उनकी फरवरी मार्च 2023 में। उनका एक सब्जेक्ट हैगा B.Com Prog/Hons और B.Com Honours वालों का बिजनेस लॉ। तो आज हम लेकर आए हैं Sales Of Goods Act हैगा जो उनका यूनिट, उसकी एक One Shot Revision वीडियो जिसमें हम इस complete Sales Of Goods Act 1930 को वन शॉट में देखने वाले हैं। सभी कंसेप्ट्स को जो भी एग्जाम ओरिएंटेड आपके सिलेबस में कॉन्सेप्ट्स हैं उन सभी को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपको इस पीडीएफ की मतलब इस के जो जिसमें से मैं रिवीजन करवा रहा हूँ उसकी पीडीएफ चाहिए तो कम्युनिटी पोस्ट पर जो यूट्यूब की होता है उस पर लिंक अपलोड हो रखा है, आप वहाँ से इसे एक्सेस कर सकते हैं पीडीएफ को। वहाँ पर आप टे-, टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन होइएगा, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो और देखते हैं इसमें complete Sales Of Goods Act 1930 जो कि आपके एग्जाम ओरिएंटेड हैगी। एग्जाम से एक दिन पहले इसलिए मैं ये रिवीजन ले रहा हूँ क्योंकि अभी तक बच्चों ने ज़्यादातर ये उनके लिए न्यू सब्जेक्ट है, उन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है। तो इस वीडियो में आपकी सारी कंसेप्ट क्लैरिटी हो जाएगी, बस फिर आपको रिवाइज करना पड़ेगा और आप बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं सब्जेक्ट में। तो बिना देर किए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जितने भी आपके ग्रुप्स हैंगे, कोई फ्रेंड्स हैं, उन सभी को शेयर कर दें जिससे उन सभी को भी इसका बेनिफिट मिल सके। तो चलिए अब शुरू करें।
तो देखिए, सबसे पहले हमारे पास Sales Of Goods Act में आता है सेल। सेल क्या होता है? Sale is typically bargaining between buyer and seller. Buyer और सेलर के बीच में जब बार्गेनिंग होती है उसे हम सेल कहते हैं। Sales Of Goods Act define करता है सेल्स को कैसे, दो law relate, Sales Of Goods Act is an act defining the law related to sale of goods. जब सेल ऑफ गुड्स को रिलेटेड कुछ लॉज बनाए गए तो उसे फिर हमने Sale Of Goods Act 1930 का नाम दे दिया। It is extended to whole of India. It came into force कब आया था ये? 1 जुलाई 1930 को आया था। नीड क्या थी इसकी? तो it provide many rights and remedies. ये कई सारे राइट्स प्रोवाइड करवाता है सेलर बायर को और कई सारी रेमेडीज प्रोवाइड करवाता है सेलर को भी और बायर को भी। अब बाय सबसे पहले हमारी इसमें चैप्टर में स्टार्ट होती है डिफाइंस। तो बायर कौन होता है? The person who bye और एग्रीज टू बाय। जो पर्सन खरीदना चाहता है या खरीदने के लिए रेडी है उसे हम बायर कहते हैं। सेलर जो पर्सन बेचना चाह रहा है और बेचने के लिए तैयार है, बेच रहा है या बेचने के लिए तैयार है, उसे हम सेलर कहते हैं। फिर आता है गुड्स। गुड्स क्या होते हैं? तो every kind of movable property, her type की movable property other than auctionable claim and money. Auctionable claim और मनी को छोड़कर एंड इंक्लूड, और क्या क्या चीजें इंक्लूड करते हैं हम? Stock and share, growing crops forming part of land which are agreed to be severed before sale under. तो स्टॉक एंड शेयर को इंक्लूड करते हैं। ग्रोइंग क्रॉप, जो क्रॉप उग रही है और उन्हें हम जब बेचेंगे तो उसे जमीन से अलग कर सकते हैं, तो वो वाली सारी चीजें गुड्स में आ जाती हैं।
ऑक्शनेबल क्लेम क्या होते हैं? Which can be enforced only by an action और छूट। वो क्लेम जो कि सिर्फ किसी या तो एक्शन से या किसी केस फाइल करके तभी हम उन्हें पा सकते हैं, तो वो भी इसमें इंक्लूड नहीं किए जाते। गुड्स की बात हो रही है तो अब गुड्स हमारे पास थ्री टाइप के होते हैं, existing goods, future good, contingent goods. Existing goods तीन टाइप के होते हैं, स्पेसिफिक, एसर्टेन्ड और अनएसर्टेन्ड। तो एग्जिस्टिंग गुड्स कौन से होते हैं? वो गुड्स जो कि जब सेल का कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है उस टाइम पर सेलर के पास अवेलेबल है, उन्हें हम कहते हैं एग्जिस्टिंग गुड्स। एग्जिस्टिंग गुड्स की कैटेगरी में भी हमारे पास तीन टाइप के हैं, स्पेसिफिक, एसर्टेन्ड और अनएसर्टेन्ड। स्पेसिफिक गुड्स वो गुड्स होते हैं जो सेलर, जो बायर खरीदने आया है वो बताता है कि मुझे ये गुड्स चाहिए, तो वो हो गया स्पेसिफिक गुड्स। एसर्टेन्ड गुड्स वो गुड्स जब जो सेलर होता है उसके पास बहुत सारा स्टॉक होता है, वो उनमें से निकाल के रख लेता है कि हाँ मेरे को ये गुड्स बेचने हैं, ये गुड्स तुम्हें देने हैं, तो वो हो जाते हैं एसर्टेन्ड गुड्स। अनएसर्टेन्ड गुड्स होते हैं वो गुड्स जो कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल बनने तक पता ही नहीं होता कि कौन सा गुड्स हमें मिलेगा। जब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हो जाता है उसके बाद सेलर निकाल के देता है कि ये लीजिए आपका गुड्स, तो ये हो जाता है हमारा अनएसर्टेन्ड गुड्स। फिर आते हैं फ्यूचर गुड्स। फ्यूचर गुड्स क्या होते हैं? जो कि अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के टाइम पर सेलर के पास अवेलेबल नहीं होते, बट उसके बाद वो उन्हें मैन्युफैक्चर या प्रोड्यूस करता है, तो वो कहलाते हैं फ्यूचर गुड्स। कंटिजेंट गुड्स कौन से होते हैं? जिनका एक्विजिशन सेलर के पास वो तब आएंगे किसी अनसर्टेन इवेंट के होने या ना होने पर। जैसे हमारा कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट होता था, कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो कि किसी इवेंट के होने या ना होने पर डिपेंड करता था, वैसे ये कंटिजेंट गुड्स देंगे जिनका एक्विजिशन मतलब सेलर के पास उनकी ओनरशिप किसी इवेंट के होने या ना होने पर आएगी, तो वो गुड्स कहलाते हैं कंटिजेंट गुड्स। आगे आएगी हमारी define delivery and its form. Delivery क्या होती है? मतलब voluntary transfer of goods from seller to buyer. जब सेलर अपने पास से गुड्स बायर के पास ट्रांसफर कर देता है वॉलेंटरीली, मतलब अपनी इच्छा से, तो वो डिलीवरी कहलाती है। डिलीवरी की तीन फॉर्म दी गई है। एक्चुअल डिलीवरी, जब फिजिकली गुड्स एक से सेलर के पास से बायर के पास चले जाएं तो वो होता है एक्चुअल डिलीवरी। कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी क्या होती है? जब सिर्फ ओनरशिप चेंज हो जाए बट गुड्स अभी भी सेलर के पास ही पड़े रहे, सेलर की पोजीशन में ही रहे बायर के कहने पर, तो वो कहलाती है कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। और थर्ड हैगा सिंबॉलिक डिलीवरी। सिंबॉलिक डिलीवरी क्या होती है? जब हम एक्चुअली गुड्स को ट्रांसफर ना करके उससे रिलेटेड कोई चीज उसे बायर को ट्रांसफर कर दे, जिसका मतलब हो जाए कि अब ये गुड्स भी तुम्हारा हो गया, तो वो कहलाता है हमारा सिंबॉलिक डिलीवरी। सिंबॉलिक डिलीवरी में आप ये समझ सकते हैं, जैसे आप जब कोई गाड़ी खरीदते हैं तो वो एक्चुअली आपको गाड़ी उठा के तो नहीं देते, वो आपको उसकी की दे देते हैं, तो एक तरीके से की मिलना हो गया कि तुम्हारे पास गुड्स आ गया, तो ये कहलाती है सिंबॉलिक डिलीवरी। आगे आएगा document of title of goods. ये क्या होता है? मतलब ये वो डॉक्यूमेंट होता है जिससे पता लगता है कि इन गुड्स का टाइटल किसके पास है, सेलर के पास है कि बायर के पास है, वो कहलाता है डॉक्यूमेंट टाइटल ऑफ गुड्स। जैसे कि bill of loading, dock warrant, ये सारे इसके एग्जाम्पल है। मर्केंटाइल एजेंट क्या होता है? जो कि सेलर के बिहाफ पर गुड्स को सेल करता है, वो कहलाता है मर्केंटाइल एजेंट। प्रॉपर्टी क्या होती है? यहाँ पर प्रॉपर्टी का मतलब होता है Sales Of Goods Act में ओनरशिप इन गुड्स, मतलब गुड्स में की जो ओनरशिप है उसे हम कहते हैं प्रॉपर्टी इन गुड्स, ठीक है।
जी आएगा इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट क्या होता है? जब एक पर्सन के डेट उसके एसेट से ज्यादा हो जाते हैं और वो उन्हें पे नहीं कर पाता, तो वो कहलाता है पर्सन इंसॉल्वेंट। प्राइस क्या होता है? प्राइस मीन्स मनी कंसिडरेशन जिसके लिए सेलर गुड्स बेचने के लिए तैयार है और बायर उस मनी कंसिडरेशन को पे करने के लिए तैयार है, वो कहलाती है हमारा प्राइस। क्वालिटी ऑफ गुड्स क्या होती है? तो it means state और कंडीशन ऑफ गुड्स, गुड्स किस स्टेट में है, किस कंडीशन में है, वो कहलाती है उनकी क्वालिटी। अब आएगा हमारे पास sale and agreement to sell. तो सेल क्या होता है? जब a contract of sale of goods is a contract where seller transfer और एग्रीज टू ट्रांसफर। एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल क्या होता है? जब सेलर ट्रांसफर कर देता है इमीडिएटली या फिर एग्री कर जाता है कि हाँ मैं तुम्हें ये ट्रांसफर कर दूंगा, किस चीज को? ऑनरशिप को, प्रॉपर्टी इन गुड्स की ऑनरशिप मैं तुम्हारे नाम कर दूंगा या ये मैं ट्रांसफर कर रहा हूं अभी ऑनरशिप, तो वो कहलाता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल। अब एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल एब्सोल्यूट और अनकंडीशनल हो सकता है। अब सेल और एग्रीमेंट टू सेल क्या होता है जो हमारा था, तो सेल में क्या होता है? इमीडिएटली ट्रांसफर हो जाती है ऑनरशिप और गुड्स भी बायर के पास। लेकिन एग्रीमेंट टू सेल में क्या होता है? हम सिर्फ अभी एग्रीमेंट करते हैं और जो ऑनरशिप या गुड्स की पोजीशन है वो किसी फ्यूचर डेट पर ट्रांसफर होगी बायर के पास, तो वो कहलाता है agreement to sale. An agreement to sale become a sale when the time lapse और कंडीशन are fulfilled. एक एग्रीमेंट टू सेल सेल कब बनता है? जब या तो टाइम पूरा हो जाए उसके एग्रीमेंट का या फिर जो कंडीशन दी गई थी उस एग्रीमेंट में वो फुलफिल हो जाए, तो वो सेल बन जाता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल। एलिमेंट क्या होने चाहिए एक good contract of sale of goods में? तो there must be at least two party, seller और बायर, दो पार्टी होनी चाहिए, seller and buyer. Must subject matter of contract must necessary, जो सब्जेक्ट मैटर है मतलब जिस चीज की आप सेल कर रहे हैं वो एक मूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए। थर्ड है price in money should be paid, money pay की जानी चाहिए उसके लिए। Fourth, transfer of property from seller buyer must take place, ownership transfer होनी चाहिए सेलर से बायर के पास। A contract of sale में भी एब्सोल्यूट और अनकंडीशनल, जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होता है वो कैसा भी हो सकता है, एब्सोल्यूट और कंडीशनल हो सकता है। ऑल अदर एलिमेंट ऑफ इन सभी के साथ साथ जितने भी एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के एसेंशियल एलिमेंट्स होते हैं वो सारे इसमें प्रेजेंट होने चाहिए, जैसे कि free consent, competency of parties, legality of object और बाकी सारी चीजें, ठीक है। ये डिफरेंस दिया है आपको टेबुलर फॉर्म में सेल और एग्रीमेंट टू सेल में। तो ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी में आएगा, जो सेल में है उसमें प्रॉपर्टी गुड बायर के पास ट्रांसफर हो जाती है, बट एग्रीमेंट में बायर के पास प्रॉपर्टी कब ट्रांसफर होगी? किसी फ्यूचर डेट पे, उस टाइम इमीडिएटली नहीं होती है। नेचर क्या है? तो सेल एक एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट होता है, मतलब जिसमें सेलर और बायर दोनों अपनी अपनी ड्यूटीज को, ऑब्लिगेशंस को फुलफिल कर चुके होते हैं। बट एग्रीमेंट टू सेल एक एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें अभी दोनों को अपनी ड्यूटी फुलफिल करनी अधूरी, उनकी जो ऑब्लिगेशन है वो अधूरी आउटस्टैंडिंग रहती हैं। रेमेडीज, रेमेडीज की बात है कि सेल में तो the seller can sue the buyer for price. अगर सेल हो जाती है तो सेलर के पास राइट आ जाता है कि वो बायर के अगेंस्ट केस फाइल कर सके अगर बायर प्राइस पे नहीं कर रहा है। एग्रीमेंट टू सेल में the party can sue for damages only, but agreement to sale में सिर्फ डैमेजेस क्लेम कर सकते हैं, कोई पैसे के लिए हम नहीं बोल सकते कि तुम्हें इसके पूरे पैसे पे करने पड़ेंगे क्योंकि तुमने एग्रीमेंट टू सेल ब्रीच करा है।
लाइबिलिटीज है तो सेल में लॉस और destruction of goods is liability of buyer. अगर सेल हो जाती है तो जो अब लॉस होगा वो किसका हो जाता है, बायर का। लेकिन एग्रीमेंट टू सेल में अगर कोई भी लॉस होता है गुड्स को तो वो सेलर के ऊपर लाइबिलिटी आ जाती है। अब अगर रिस्क, तो risk of loss is that of buyer. Sale के अंदर लॉस का रिस्क होता है बायर का, एग्रीमेंट टू सेल में लॉस का रिस्क होता है सेलर का। राइट ऑफ रिसेल में की बात है तो सेल में सेलर जो है वो गुड्स को दोबारा नहीं बेच सकता अगर उसने किसी को सेल कर दिया है, लेकिन एग्रीमेंट टू सेल करा है सिर्फ तो वो किसी को भी गुड्स बेच सकता है दोबारा किसी और पर्सन को। ये तो हो गया था हमारा सेल और एग्रीमेंट टू सेल में डिफरेंस। अब आएगा हमारे पास सेल और हायर परचेस में क्या डिफरेंस होता है। तो time of passing property, sale में प्रॉपर्टी मतलब ओनरशिप जो होती है वो इमीडिएटली ट्रांसफर हो जाती है, बट हायर परचेज में इमीडिएटली ट्रांसफर नहीं होती जब तक लास्ट पेमेंट ना हो जाए पर, जो लीज या रेंट पर जो भी आप इंस्टॉलमेंट पे कर रहे हो उसकी जब तक लास्ट पेमेंट ना हो जाए तब तक आप इसे, आपके पास ओनरशिप ट्रांसफर नहीं होती है गुड्स की। पोजीशन ऑफ पार्टी, तो सेल में बायर जिसने गुड्स खरीद लिया अब वो ओनर बन जाता है, बट हायर परचेज में हायरर जो, जो हायर जिसने खरीदा है गुड्स वो बेली कहलाता है, वो ओनर नहीं कहलाता है जब तक वो लास्ट पेमेंट नहीं कर देता। टर्मिनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तो सेल का बायर, सेल होने के बाद बायर कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट नहीं कर सकता है, बट हायर परचेज में जिसने गुड्स रेंट पर लिए हैं वो उसे टर्मिनेट कर सकता है, बट उसे कोई भी अमाउंट वापस नहीं मिलेगी। Risk of insolvency of buyer, अगर बायर इंसॉल्वेंट हो जाता है तो सेल के अंदर रिस्क कौन बियर करेगा, सेलर बियर करेगा, बट हायर परचेज के अंदर सेलर को रिस्क बियर नहीं करना पड़ता क्योंकि वो डायरेक्टली जाकर बायर के को जो उसने गुड्स दिए थे वो वापस ले सकता है हायर परचेज में। ट्रांसफर ऑफ टाइटल, सेल में जो ट्रांसफर मतलब किसी और को अगर देना चाहे खरीदने के बाद तो दे सकते हैं। सेल के अंदर बायर जिसने गुड्स खरीदा है वो किसी और को ट्रांसफर कर सकता है ओनरशिप, लेकिन हायर परचेज में जो पर्सन हायर पर करता है कोई भी चीज तो उसे वो, उसकी ओनरशिप वो किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकता। रिसेल में सेल के अंदर बायर रिसेल कर सकता है गुड्स को, बट हायर परचेज में रिसेल नहीं कर सकता। ये हो गया हमारा difference between sale and hire purchase, ठीक है। अब डिफरेंस दिया है सेल और बेलमेंट के बीच में। तो ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी, सेल में the property in goods transfer from seller to buyer, जो ओनरशिप है वो सेलर से बायर में चली जाती है। बेलमेंट के अंदर सिर्फ पोजीशन ट्रांसफर होती है, ओनरशिप ट्रांसफर नहीं होती। रिटर्न ऑफ गुड्स की बेसिस आएगा तो सेल में गुड्स रिटर्न करना पॉसिबल नहीं होता, मतलब अगर एक बार आपने खरीद लिया कोई चीज़ तो उसे रिटर्न करना ज़्यादा आसान नहीं होता, बट बेलमेंट के अंदर बेलर रिटर्न कर सकता है गुड्स को, बेली रिटर्न कर सकता है बेलर को। कंसिडरेशन, तो सेल के अंदर कंसिडरेशन क्या होती है, मनी होती है, बट बेलमेंट के अंदर कंसिडरेशन क्या हो सकती है, ग्रेटिटियस भी हो सकती है, नॉन ग्रेटिटियस भी हो सकती है।
तो ये हो गए हमारे difference between sale, sale and agreement to sale, sale and hire purchase and sale and bailment, ठीक है। अब आएगा contract of sale how made. एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल कैसे बनता है? तो contract of sale made by, made by offer to buy और sell goods for price and acceptance of such offer. जब सेलर ऑफर करता है किसी को गुड्स को खरीदने पर किसी एक प्राइस पर और वो उस बायर उस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल बन जाता है। इसमें आपको ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, इतनी काफी है। Subject matter of contract of sale. अब सब्जेक्ट मैटर क्या होता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में? तो गुड्स कैसे भी हो सकते हैं, गुड्स होता है सब्जेक्ट मैटर, वो कैसे भी हो सकते हैं, चाहे एग्जिस्टिंग गुड्स हो, चाहे फ्यूचर गुड्स हो, चाहे कंटिजेंट गुड्स हो। यही तीनों इस पॉइंट में दिए गए हैं, मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया। गुड्स कैसे भी हो सकते हैं, चाहे एग्जिस्टिंग हो, चाहे फ्यूचर हो, चाहे कंटिजेंट हो, और ये तीनों मैं बता चुका हूँ कौन से गुड्स होते हैं, पीछे मैंने वीडियो में बता दिया है। अब आएगा goods perishing before making contract. जब गुड्स खराब हो जाए कॉन्ट्रैक्ट बनने से पहले ही तो कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड किया जा सकता है। और इनका जो देखिए क्या लिखा है, where there is a contract for sale of specific goods, जब स्पेसिफिक गुड्स को बेचने का कॉन्ट्रैक्ट हो, the contract is void, contract void हो जाता है कब? जब goods without knowledge of seller have at the time when the contract was made perished और become so damage as no longer to answer. जब कॉन्ट्रैक्ट बनने से पहले ही गुड्स, सेलर को भी नहीं पता कि गुड्स खराब हो चुके हैं, लेकिन वो खराब हो जाते हैं, जो कि अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में सब्जेक्ट मैटर का काम नहीं कर सकते, तो वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाता है। अब आएगा goods perishing before sale but after agreement to sale, where there is agreement of specific goods and the goods without any fault of party seller और बायर पेरिश और become damage, the agreement avoided और बिकम वॉइड। अगर गुड्स एग्रीमेंट टू सेल बन जाता है बट सेल नहीं होती है तो क्या होता है, अगर फिर भी गुड्स पहले खराब हो जाए कॉन्ट्रैक्ट बनने से और ना तो सेलर को बताओ ना बायर को बताओ, तो फिर ये कॉन्ट्रैक्ट को भी वॉइड किया जा सकता है। अब आएगा हम प्राइस कैसे पता लगाता है, लगाते हैं गुड्स का, तो एसरटेनमेंट ऑफ प्राइस, दो the price in contract may be fixed by contract और may be left to fixed in manner. या तो जब हम कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं तभी प्राइस फिक्स कर लेते हैं गुड्स का, या फिर हम कह देते हैं कि हम इसका प्राइस बाद में फिक्स कर लेंगे, कॉन्ट्रैक्ट बना लेते हैं। या फिर where the price is not determined according with foregoing provision the buyer shall pay a reasonable price. अगर फिर भी किसी वजह से प्राइस फिक्स नहीं हो पाता है तो बायर को एक रीजनेबल प्राइस, जो उसका एक्चुअल प्राइस हो, मार्केट वैल्यू चल रही हो, उस हिसाब से प्राइस पे करना पड़ता है। Agreement to sale at valuation, जब एग्रीमेंट टू सेल होता है वैल्यूएशन पर, मतलब क्या होता है, जब आप एग्री कर लें कि जो इन गुड्स का प्राइस है वो हम किसी थर्ड पार्टी से पता लगवाएँगे, तो वो थर्ड पार्टी प्राइस को डिसाइड करती है। अगर थर्ड पार्टी प्राइस को डिसाइड नहीं कर पाती है तो कॉन्ट्रैक्ट को अवॉइड कर सकते हैं। और अगर थर्ड पार्टी प्राइस किस लिए डिसाइड नहीं कर पाई, किसी पा-, पार्टी के फॉल्ट से, मतलब या तो बायर ने मना, अ, कोई फोर्स करा उसे या सेलर ने कि तुम इसके प्राइस डिसाइड मत करो, तो वो दूसरी पार्टी जो एग्रीव्ड पार्टी होगी वो डैमेजेस भी क्लेम कर सकती है।
ठीक है, यही बताया गया आपको इन पॉइंट में, आप बाकी आप इन्हें पढ़ लीजिएगा। हाँ एक बात और, अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए नोट्स की, तो आपको मैंने कम्युनिटी, अपने चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक पिन कर रखा है, उसे आप वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ले और वहाँ पर ये पीडीएफ पहले से ही अपलोड हो रखी है, उन्हें आप चेक करेंगे तो आपको मिल जाएंगी, वरना मैं एक बार दोबारा भी अपलोड कर लूँगा, आप टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर ले, ठीक है। तो देखिए ये तो हो गया हमारा इतना सेल और एग्रीमेंट टू सेल के बारे में। अब आगे देखते हैं और क्या है इस चैप्टर में। अब आएगा हमारे पास कंडीशंस एंड वारंटी। कुछ कंडीशंस होती हैं और कुछ वारंटीज होती हैं, मतलब जब भी आप कोई गुड्स खरीदते हैं तो उनके साथ कुछ कंडीशंस होती हैं, कुछ वारंटी होती है। तो ये क्या होती हैं, तो, तो देखिए कंडीशन से हम स्टार्ट करते हैं। कंडीशन क्या होती है, at the time of selling the goods are usually make contain up representative, यहाँ से आएगा देखिए कंडीशंस जो मेन आपका स्टार्ट है। A condition is stipulation essential to main purpose of contract. एक कंडीशन वो चीज होती है जो कि जो आप कॉन्ट्रैक्ट बना रहे हैं उसके लिए इसेंशियल है, तो वो कहलाती है condition. The breach of which give rise to right to treat the contract as repudiated. अगर कंडीशन का ब्रीच होता है तो आप कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकते हैं, रेप्यूडिएट कर सकते हैं, आपके पास राइट आ जाता है, तो ये कहलाती है हमारी कंडीशन। वारंटी क्या होती है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट के साथ कोलेट्रल होती है, इंपॉर्टेंट नहीं होती लेकिन कोलेट्रल होती है, मतलब उसका होना भी जरूरी है, तो वो हमारा कहलाता है वारंटी। और the breach of which give rise to claim for damages but not to right to reject the good और treat the contract as repudiated. और अगर कोई पर्सन कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में अगर वारंटी की ब्रीच करता है, मतलब वारंटी फुलफिल नहीं कर पाता है, तो उसके वो डैमेजेस क्लेम कर सकती है दूसरी पार्टी, लेकिन उस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं कर सकती वारंटी की वजह से। बट कंडीशन का अगर ब्रीच होता है तो कॉन्ट्रैक्ट रेप्यूडिएट किया जा सकता है, ठीक है। डिफरेंस दिया कंडीशन एंड वारंटी में। मीनिंग तो condition is stipulation essential to main purpose of contract, ये इसेंशियल होती है मेन पर्पस के, और वारंटी जो होती है वो कोलेट्रल होती है मेन पर्पस के। Right in case of breach, अगर कंडीशन का ब्रीच होता है तो आपके पास कॉन्ट्रैक्ट को रेप्यूडिएट करने का राइट आ जाता है, बट जो वारंटी का ब्रीच होता है उसमें सिर्फ एग्रीव्ड पार्टी डैमेजेस को क्लेम कर सकती है। कन्वर्जन ऑफ स्टिपुलेशन, तो condition, a breach of condition may be treated as breach of warranty. अगर कंडीशन है का ब्रीच हुआ है और अगर कुछ या तो कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन हो गया, उसकी बात अभी हम आगे करेंगे, तो कंडीशन, ब्रीच ऑफ कंडीशन को हम ब्रीच ऑफ वारंटी ट्रीट कर सकते हैं, लेकिन ब्रीच ऑफ वारंटी को ब्रीच ऑफ कंडीशन ट्रीट नहीं कर सकते, ठीक है। ये हो गया आपका difference between condition and warranty. ये आ गया आपका topic when condition to be treated as warranty. कब हम कंडीशन को वारंटी ट्रीट कर सकते हैं, तो number one when buyer loses his right, number one है when where a buyer altogether waive the performance of contract a party may for his own benefit waive the stipulation. मतलब जब बायर खुद ही मना कर दे कि अब ये कॉन्ट्रैक्ट कंडीशन को परफॉर्म करने की जरूरत नहीं है, तो वो हो जाएगा हमारा कंडीशन को हमने वारंटी ट्रीट कर लिया। सेकंड है where the buyer elect to treat the breach of condition and breach of warranty. जब बायर खुद कह दे कि अब ये जो ब्रीच हुआ है कंडीशन का, इसे आप ब्रीच ऑफ वारंटी ट्रीट कर लें, तो ये भी हमारा फिर कंडीशन का ब्रीच नहीं रह जाएगा, वारंटी का ब्रीच हो जाएगा। थर्ड है where the contract is non severable and the buyer has accepted either the whole goods और any part of there.
अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट ऐसा है जिसमें हम गुड्स को अलग अलग नहीं कर सकते और बायर ने कुछ गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया, उसके बाद उसे पता लगा कि ब्रीच ऑफ कंडीशन हुआ है, तो वो कुछ नहीं कर सकता, उसे उसे ब्रीच ऑफ वारंटी ही की तरह ट्रीट करना पड़ेगा और कॉन्ट्रैक्ट को वो रिजेक्ट नहीं कर सकता। फोर्थ है where the fulfilment of any condition of warranty is excused by law reason of impossibility. जब कोर्ट ऑर्डर दे दे कि इस ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी ट्रीट करना है तो वो भी फिर आप रिजेक्ट नहीं कर सकते कॉन्ट्रैक्ट को, ठीक है। ये आपको एक्स्ट्रा दे रखा है। अब आएगा express and implied condition and warranty. कोई चीज एक्सप्रेस कब होती है? जब वो रिटर्न या ओरल फॉर्म में हो। कोई चीज इंप्लाइड कब होती है? कंडक्ट ऑफ पार्ट, पार्टीज की वजह से जब कोई चीज हो जाए तो उसे हम कहते हैं इंप्लाइड। अब हमें दी गई है इंप्लाइड कंडीशन। तो नंबर वन है कंडीशन एज टू टाइटल। इसका मतलब क्या है? अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हो रहा है तो हमारे ये कंडीशन होती है कि ये कंपलसरी होता है कि जो गुड्स का टाइटल है वो सेलर के पास है, वो बिना टाइटल के गुड्स को किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकता। ये एक इंप्लाइड कंडीशन हो जाती है। सेल बाय डिस्क्रिप्शन मतलब अगर किसी पर्सन ने कॉन्ट्रैक्ट किया है गुड्स का, कैसे गुड्स खरीदने चाह रहा है, कैसे डिस्क्रिप्शन दिया है उसने, तो ये कंडीशन होती है कि जो सेलर गुड्स उसे सेल करेगा वो उसी डिस्क्रिप्शन के सेल करेगा। थर्ड है सेल बाय सैंपल। अगर बायर गुड्स मांग रहा है कैसे सैंपल दिखाकर कि मुझे इस टाइप का गुड्स चाहिए, तो सेलर उसे उसी टाइप का गुड्स सेल करेगा, उसके अलावा कोई और गुड्स सेल नहीं कर सकता। ये भी एक कंडीशन हो जाती है, ठीक है। फोर्थ है sale by sample as well as description. अगर सैंपल और डिस्क्रिप्शन दोनों से बायर ने डिमांड करी है कि मेरे को ऐसा गुड्स चाहिए और इस डिस्क्रिप्शन का चाहिए, तो सेलर को उसी टाइप का गुड्स उसे प्रोवाइड करना पड़ेगा। ये भी एक कंडीशन होती है। फिफ्थ है कंडीशन एज टू क्वालिटी और फिटनेस। मतलब जो सेलर गुड्स सेल कर रहा है उनकी क्वालिटी और फिटनेस, मतलब वो जिस पर्पस के लिए खरीदे जा रहे हैं उसके लिए बढ़िया होने चाहिए, ठीक है। अगर बायर ने सेलर को बता दिया है कि किस लिए गुड्स खरीद रहा है, वो बायर की स्किल और जजमेंट पर बिलीव करता है। The good must be description, और जिस गुड्स में सेलर डील करता है उसी टाइप के गुड्स उसने मांगे हैं, तो ये सेलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उसे उसी टाइप के गुड्स प्रोवाइड करे। ये होता है हमारा कंडीशन एज टू क्वालिटी और फिटनेस। सिक्स्थ है कंडीशन एज टू मर्केंटेबिलिटी। मतलब जब गुड्स खरीदे गए हैं, किस when where goods are bought by description from seller who deals in goods. अगर किसी ने कोई पर्सन सेलर से गुड्स खरीद रहा है, कोई सेलर है वो कुछ भी चीज बेच रहा है और कोई आके उससे वो चीज खरीद रहा है, तो ये कंडीशन होती है कि जो वो गुड्स बेच रहा है वो ऐसी कंडीशन में बेचने लायक कंडीशन में होने चाहिए, खराब गुड्स नहीं होने चाहिए, मतलब ऐसे गुड्स होने चाहिए जो कि बेचे जा सके, ठीक है। ये होता है condition as to merchantability. Seventh है condition as to wholesomeness. Merchantability की तरह ही बेचने लायक ये तो हो जाता है किसी भी टाइप के गुड्स के लिए, लेकिन जो होलसमनेस होता है वो एक्चुअली होता है ईटेबल आइटम्स के लिए। अगर कोई सेलर कोई भी ईटेबल आइटम्स बेच रहा है और कोई बायर उससे खरीदने आया है, तो वो ईटेबल आइटम ऐसा होना चाहिए कि वो मर्केंटेबल होलसमनेस होना चाहिए, मतलब खाने लायक होना चाहिए, तो वो कहलाता है कंडीशन एज टू होलसमनेस। तो ये सेवन आपकी इंप्लाइड कंडीशंस होती हैं जो कि कई बार एग्जाम्स में लॉन्ग में पूछ लिया जाता है ये क्वेश्चन।
आगे आएगा इंप्लाइड वारंटीज क्या होती हैं, जैसे हमने इंप्लाइड कंडीशंस देखी क्या क्या कंडीशन होती है और इंप्लाइड वारंटी भी होती है। तो warranty as to undisturbed possession, इसका मतलब क्या है, अगर कोई किसी सेलर ने किसी बायर को गुड्स बेचे हैं तो अब उस बायर के पास अनडिस्टर्ब्ड पोजेशन होनी चाहिए, मतलब वो गुड्स का पर अब किसी और का कोई भी राइट नहीं होना चाहिए, जितने भी राइट्स हैं वो सब बायर के हैं, कोई आके ये नहीं कह सकता कि मेरे को भी इन गुड्स को यूज करना है। तो ये होता है warranty as to undisturbed possession. Second है warranty as to non existence of encumbrances. Encumbrances क्या होता है, कोई भी ऑब्लिगेशन नहीं होनी चाहिए गुड्स के ऊपर कि जब सेलर ने बायर को गुड्स बेच दिए तो उन, अब उन गुड्स पर कोई भी ऑब्लिगेशन नहीं रहती है। अगर कोई ऑब्लिगेशन है तो वो बायर के ऊपर रहेगी, ना कि उन गुड्स के ऊपर, और ना ही मतलब सेलर के ऊपर रहेगी, ना तो बायर के ऊपर आएगी, ना उन गुड्स के साथ आएगी, ठीक है। थर्ड है वारंटी एज टू क्वालिटी और fitness by usages of trade. जब सेलर बायर ने बताया है कि उसे किस चीज के लिए गुड्स चाहिए तो उनकी गुड्स की क्वालिटी उसी के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। ये कहलाता है हमारा usages of trade, warranty as to quality of fitness by usages of trade. Fourth है disclosure of dangerous nature of goods. ये क्या है, तो मतलब जब सेलर गुड्स बेच रहा है बायर को और जो गुड्स का नेचर है वो कुछ डेंजर हो सकता है अगर उनको सही से ना रखा जाए, तो सेलर को बायर को बताना पड़ेगा कि अगर ये गुड्स इस टाइप से डेंजर हो सकते हैं अगर आप इनकी ये, ये कंडीशंस फुलफिल नहीं करेंगे, तो वो कहलाता है disclosure of dangerous nature of goods. अब नेक्स्ट कंसेप्ट आता है हमारा केविएट एम्प्टर। ये क्या कहता है, let the buyer beware. Caveat emptor का मतलब होता है लेट द बायर बिवेयर, मतलब बायर जो भी गुड्स खरीद रहा है वो उसे अपने भरोसे पर खरीदने चाहिए, अपनी स्किल्स एंड जजमेंट पर खरीदने चाहिए। बाद में वो सेलर को लायबल नहीं रख सकता अगर वो अपने स्किल्स एंड जजमेंट से अपने दिमाग से गुड्स खरीद रहा है। क्या लिखा है, when seller display goods in open market, मतलब जब भी सेलर कोई ओपन मार्केट में गुड्स को दिखाते हैं, शो करते हैं, तो वो किस लिए करते हैं कि आप उनका प्रॉपर सिलेक्शन कर सकें और गुड्स को अपने हिसाब से खरीद सकें। अगर फिर भी कोई गुड्स उनमें से डिफेक्टिव निकल जाता है तो फिर सेलर लायबल नहीं होगा, इसके लिए बायर लायबल रहेगा। It is duty of buyer to satisfy himself before buying the goods. ये बायर की ड्यूटी होती है कि वो अपने आप को सेटिस्फाई कर ली गुड्स से कोई भी गुड्स खरीदने से पहले। If the goods turn out defective on his own skill and judgement, और अगर उसके स्किल और जजमेंट पर गुड्स खराब निकल जाता है तो वो सेलर को रिस्पॉन्सिबल नहीं रख सकता। The rule of caveat emptor state that, दो रूल केविएट एम्प्टर का रूल क्या कहता है, there is no implied warranty और condition as to quality और fitness for any particular purpose of goods supply under contract of sale. मतलब किसी भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में सेलर की कोई इंप्लाइड वारंटी और कंडीशन नहीं होती है अगर बायर अपने स्किल्स एंड जजमेंट के अकॉर्डिंग गुड्स को खरीद रहा है। कंडीशंस क्या क्या सेटिस्फाई होनी चाहिए, मतलब if buyer had made known the seller the purpose, अगर बायर बता देता है सेलर को किस लिए वो गुड्स खरीद रहा है, the buyer relied on seller skill and judgement, अगर बायर सेलर की स्किल और जजमेंट पर विश्वास कर रहा है और seller business to supply goods, और बायर ऐसे गुड्स खरीद रहा है जिसमें सेलर डील करता है, तो फिर ये एग्जेम्पशन हो जाती है केविएट एम्प्टर की कि इसके लिए सेलर रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा अगर ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। अब कुछ एग्जेम्पशंस और दिए हैं केविएट एम्प्टर की, कब कब सेलर रिस्पॉन्सिबल रहेगा, बायर रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेगा। तो फिटनेस एज टू क्वालिटी और यूज, मतलब जब बायर सेलर को बता दे कि मेरे को इस पर्पस के लिए गुड्स चाहिए और वो गुड्स उस पर्पस के लिए ना हो तो फिर सेलर रिस्पॉन्सिबल रहता है। सेकेंड है goods purchased under patent और ब्रांड नेम। अगर किसी पेटेंट या ब्रांड नेम से गुड्स खरीदे गए हैं तो ये कंडी-, कंडीशन होती है कि वो गुड्स बढ़िया ही होने चाहिए। अगर किसी अच्छे ब्रांड नेम से खरीदे गए हैं तो फिर सेलर रिस्पॉन्सिबल रहता है अगर वो गुड्स खराब निकलते हैं। थर्ड है गुड्स सोल्ड बाय डिस्क्रिप्शन। अगर बायर ने डिस्क्रिप्शन से गुड्स मांगे हैं फिर भी सेलर उन्हें उसे गलत गुड्स दे देता है तो फिर सेलर रिस्पॉन्सिबल रहेगा। गुड्स ऑफ मर्केंटेबल क्वालिटी, मतलब अगर, अ, गुड्स सेलर ऐसे गुड्स बेच रहा है जो बे-, बेचने लायक ही नहीं है तो फिर वो सेलर रिस्पॉन्सिबल रहता है। सेल बाय सैंपल, अगर बायर ने सैंपल से गुड्स मांगे हैं और वो गुड्स खराब निकल जाते हैं तो फिर बाय सेलर रिस्पॉन्सिबल रहता है। Goods by sample as well as description, sample और डिस्क्रिप्शन दोनों से गुड्स मांगे हैं और फिर भी गुड्स खराब निकल जाते हैं तो सेलर रिस्पॉन्सिबल रहता है। ट्रेड यूजेस वही मैंने बताया था, पर्पस बताया है, फिर भी गुड्स वैसे नहीं निकले हैं तो सेलर रिस्पॉन्सिबल रहता है। Seller actively conceal defect और is guilty of fraud. अगर सेलर ने कुछ जानबूझकर कोई डिफेक्ट गुड्स में छुपा दिया या कोई जो फैक्ट हैगा उसका वो छुपा दिया, फ्रॉड करा, तो फिर सेलर रिस्पॉन्सिबल रहता है इन चीज़ों के लिए। इसमें बायर फिर केविएट एम्प्टर का रूल अप्लाई नहीं होता, बाकी सभी चीज़ों में केविएट एम्प्टर का रूल एप्लीकेबल रहता है। ठीक है, ये हो गया आपका ये सारा ऑन, अ, ट्रांसफर ऑफ पोजीशन और ओनरशिप वाला। चलिए अब आगे और देखते हैं। अब देखिए आगे जो टॉपिक हैगा वो हैगा transfer of ownership and delivery of goods, मतलब ओनरशिप कैसे ट्रांसफर होती है और गुड्स की डिलीवरी कैसे होती है। दोस्त सेल ऑफ गुड्स होता है, होता है जो उसमें क्या होता है, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी होती है, मतलब ओनरशिप होती है from seller to buyer. It is essential, अगर ओनरशिप ट्रांसफर करनी है तो ये इसेंशियल होता है कि टाइम पता लगाया जाए किस टाइम बायर गुड्स लेने के लिए तैयार है। तो इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम क्या होती है, इन केस अगर किसी केस में गुड्स डैमेज हो जाते हैं तो फिर ये पता लगाने के लिए कि कौन रिस्पॉन्सिबल है इस डैमेज के लिए और लॉस कौन बियर करेगा, टाइम बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। ठीक है, अब आएगा पासिंग ऑफ प्रॉपर्टी। तो पासिंग ऑफ प्रॉपर्टी का क्या मतलब होता है, passing of ownership of goods. If property has pass to buyer the risk is in the goods sold is that of buyer and not of seller. अगर ओनरशिप सेलर से बायर के पास ट्रांसफर हो गई है ओनरशिप, तो फिर जो लॉस जो भी बियर करेगा, रिस्क जो भी बियर करेगा वो कौन करेगा, बायर बियर करेगा और इसके लिए सेलर रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेगा। Rules to determine the property from seller to buyer. अब कैसे पता लगेगा कि ओनरशिप ट्रांसफर हुई है या नहीं हुई, तो property passes when intended to pass. Where there is a contract for sale of specific good the property in them transfer to buyer at such time parties contract to intended. अगर कोई स्पेसिफिक गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट है और उसकी ओनरशिप ट्रांसफर करनी है तो कैसे पता करेंगे, पार्टीज की इंटेंशन से पता करेंगे, पार्टी से पूछेंगे कि आपको ओनरशिप कब लेनी है, तभी ओनरशिप ट्रांसफर होगी। For ascertaining intention party regard shall had terms of contract. अगर हमें इंटेंशन पता करनी है तो हमें कॉन्ट्रैक्ट टर्म्स बनानी पड़ेंगी कॉन्ट्रैक्ट की।
The rule contained in section twenty to twenty four, twenty से लेकर 24 सेक्शन में जो भी रूल्स हैं वो पता लगाते हैं कि पार्टी की इंटेंशन है गुड्स में ओनरशिप ट्रांसफर करने की या नहीं है। तो नंबर वन है specific goods in deliverable state. अगर कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हैगा जो कि अनकंडीशनल है, मतलब अगर बायर अभी के अभी प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो जाएगी तो वो कहता है specific goods in deliverable state है। सेकंड है specific good to be put in deliverable state, मतलब जो गुड्स हैं वो रेडी है लेकिन सेलर को उनमें थोड़ा कुछ काम करना पड़ेगा जिससे वो डिलीवरेबल स्टेट में आ जाए, मतलब बायर के पास ट्रांसफर होने के लिए रेडी हो जाए, तो वो कहलाता है हमारा specific goods to be put in deliverable state. और जब तक ऐसा नहीं होता है तब तक प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं हो सकती। थर्ड है specific good in deliverable state when the seller has to do anything in order to ascertain price. Goods ready हैंगे बिल्कुल, लेकिन सेलर को उनमें कुछ करना पड़ेगा जिससे उनका प्राइस पता करा जा सके, तो जब तक प्राइस पता नहीं हो जाता तब तक प्रॉपर्टी गुड्स की ट्रांसफर नहीं हो सकती है। फिर आएगा हमारे पास, हम क्या पढ़ रहे थे देखिए, पासिंग ऑफ प्रॉपर्टी में हमने पढ़ लिया जब इंटेंशन ऑफ पार्टीज की प्रॉपर्टी पास करने के लिए। अब सेकंड आएगा goods must be ascertained where there is contract for sale. जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होता है अनएसर्टेन्ड गुड्स का, तो उसकी प्रॉपर्टी तब तक ट्रांसफर नहीं की जा सकती है जब तक वो गुड्स एसर्टेन्ड ना हो जाए, मतलब पता ना लग जाए। Sale of unascertained goods by description, where there is contract of sale of unascertained goods by description either by seller with assent of buyer or by buyer with assent of seller, the property in goods passes to buyer. जब ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हो अनएसर्टेन्ड गुड्स का लेकिन बायर ने उनका सारा डिस्क्रिप्शन बता दिया हो तो फिर उनकी प्रॉपर्टी ट्रांसफर की जा सकती है। अब आएगा second, delivery to carrier. Where there is contract the seller deliver the goods to buyer और टू कैरियर और other bailee for purpose of transmission and does not reverse right of disposal, he is deemed to have conditional appropriated the goods to contract. अगर सेलर ने गुड्स किसी कैरियर या बेली को हैंड ओवर कर दिए हैं कि तुम इन्हें बायर तक डिलीवर कर दो, तो फिर ये हमारी डिलीवरी में ही इंक्लूड हो जाती है, प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो जाती है। अब आएगा गुड्स सेंट ऑन अप्रूवल और सेल ऑन रिटर्न बेसिस। अगर सेल और रिटर्न बेसिस पर गुड्स भेजे गए हैं तो the property passes to buyer in goods sent on approval और on sale of return when तब प्रॉपर्टी बायर के पास कब ट्रांसफर होती है अगर सेल ऑन अप्रूवल, सेल और रिटर्न बेसिस पर भेजे गए हैं गुड्स तो ही सिग्निफाइज his approval और एक्सेप्टेंस। अगर बायर ने अपने हामी भर दिया है कि हाँ मैं ये गुड्स लेना चाहता हूँ तो वो प्रॉपर्टी ट्रांसफर मान ली जाएगी। Second, if time fixed for return of goods expire, अगर जो टाइम फिक्स किया गया था कि आपको इतने टाइम के अंदर गुड्स वापस करने होंगे अगर आप इन्हें नहीं रखना चाहते और वो टाइम ओवर हो जाता है तो वो प्रॉपर्टी बायर के पास ट्रांसफर हो जाती है। Third, he does something to goods which is equivalent to accepting. Buyer कुछ ऐसा कर दे गुड्स के साथ जिससे ये हो जाए कि अब गुड्स उसके आएँगे तो फिर प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो जाती है। ठीक है।
अब है reservation of right of disposal. Where there is a contract for sale of specific goods, the seller may terms of contract reserve the right of disposal of goods until certain condition are fulfilled. मतलब जब सेलर क्या करे, अपने पास राइट रखे कि अगर ये कंडीशन फुलफिल नहीं हुई तो मैं गुड्स को डिस्पोज कर दूंगा, मतलब वापस कर ले लूंगा, तो ये कहलाता है reservation of right of disposal. तो प्रॉपर्टी कब तक पास नहीं हो सकती ऐसे गुड्स में, जब तक जो कंडीशन रखी गई है वो फुलफिल ना कर दी जाए। अब है हमारा topic risk prima facie passes with property. इसका मतलब क्या होता है, रिस्क प्रॉपर्टी के साथ ट्रांसफर होता है, जिसके पास प्रॉपर्टी होगी मतलब ओनरशिप होगी गुड्स की, रिस्क उसका ही होगा। अगर ट्रांस-, प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो चुकी है तो रिस्क बायर का, और प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं हुई है तो रिस्क सेलर का। यही सारा इसमें बताया गया है, यही बोला गया है इसमें आपको। अब आएगा transfer of title by non owner, मतलब जब कोई नॉन ओनर मतलब जिसके पास ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई है वो भी किसी और को ट्रांसफर टाइट, टाइ-, अ, ओनरशिप ट्रांसफर कर दे तो उसमें क्या होता है, the seller can sell only such goods of which he is absolute owner. Seller वही गुड्स बेच सकता है जिसका उसके पास एब्सोल्यूट ओनरशिप है। But sometime a person may sell goods of which he is not owner, then question arise what is the position of buyer. पर कई बार क्या होता है, कुछ ऐसे पर्सन होते हैं जिनके पास उसकी ओनरशिप नहीं होती, फिर भी वो उस गुड्स को बेच देते हैं, तो फिर बायर की क्या पोजीशन रहेगी, बायर कैसे लायबल रहेगा। तो the general rule regarding transfer of title is that seller can transfer the buyer goods the better title when non owner can convey better title to bonafide purchaser. ये छोड़िए। नंबर वन है, कब कब ऐसे आएंगे एग्जेम्पशन कैसे, जब एक नॉन ओनर भी गुड्स का टाइटल ट्रांसफर कर सकते हैं, मतलब गुड्स की ओनरशिप ट्रांसफर कर सकता है, लेकिन जबकि वो नॉन ओनर है, मतलब उसके पास ओनरशिप नहीं है। तो वो कौन कौन से केसेस हैं? Number one, sale by mercantile agent, मतलब मर्केंटाइल एजेंट मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कौन होता है, जो सेलर के बिहाफ पर गुड्स को सेल करता है। अगर कोई ऐसा मर्केंटाइल एजेंट गुड्स को सेल कर रहा है तो फिर वो, अ, पक्का ट्रांसफर ऑफ टाइटल हो जाता है, उसमें बायर के ऊपर कोई भी लाइबिलिटी नहीं रहती है, वो, अ, ट्रांसफर बाय ओनर ही माना जाता है एक तरीके से। सेकंड है sale by one of joint owner. अगर एक प्रॉपर्टी के एक से ज्यादा पर्सन ओनर हैं तो उन्हें हम कहते हैं जॉइंट ओनर, तो उनमें से कोई भी एक पर्सन बाकी सभी ओनर की परमिशन के साथ गुड्स का टाइटल ट्रांसफर कर सकता है किसी और पर्सन को। थर्ड है sale by person in possession under voidable contract. कोई एक सेलर है जिसके पास गुड्स देंगे, कैसे वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट से गुड्स पड़े हुए हैं उसके पास, और अगर वो उनका टाइटल ट्रांसफर कर देता है तो क्या होता है, a buyer would acquire a good title to goods. तो बायर के पास सही टाइटल आ जाता है कि वो तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल था, अब इन्हें मैंने खरीद लिया है तो अब ये गुड्स मेरे हो गए।
फोर्थ है sale by one who has already sold but continue in possession. अगर कोई ऐसा सेलर है जिसने गुड्स को बेच दिया था लेकिन अभी गुड्स उसी के पास थे, तो फिर अगर वो टाइटल को ट्रांसफर कर देता है, if a person has sold goods but continue to be in possession of them may sell them to third party and if such person obtain the delivery without the notice of previous sale. अगर ऐसा होता है कि किसी सेलर के पास गुड्स पड़े हुए थे लेकिन वो उन्हें पहले ही बेच चुका था और फिर वो उन गुड्स को उठाकर किसी तीसरे पर्सन को बेच देता है और वो तीसरा पर्सन को पता नहीं है कि इन, ये गुड्स पहले भी बिक चुके हैं और इनकी पोजीशन किसी और के, मतलब ऑनरशिप किसी और के पास है, फिर भी अगर वो गुड्स को खरीद लेता है उसे बिना पता, पता नहीं था, तो फिर उसके पास गुड्स का गुड टाइटल आ जाता है, मतलब ऑनरशिप उसके पास आ जाती है। Sale by buyer obtaining possession before the property in goods has vested to him. अगर कोई बायर है, वो उसने किसी सेलर से गुड्स खरीदे, गुड्स तो उसे मिल गए लेकिन अभी तक उसे ऑनरशिप नहीं मिली है उनकी, तो फिर क्या होगा, अगर उसने आगे किसी तीसरे पर्सन को उन गुड्स को बेच दिया तो उस थर्ड पर्सन के पास उसका वैलिड टाइटल चला जाता है। इफेक्ट ऑफ एस्टोपल, मतलब where the owner is stopped by conduct from denying the seller's authority to sell but before a good title by estoppel can be made. अगर कभी ऐसा होता है जो ऑनर है गुड्स का उसी के सामने कोई सेकंड पर्सन किसी को गुड्स बेच देता है और वो सेलर कुछ ऑनर कुछ भी नहीं बोलता है, तो फिर जिसको गुड्स बेचे गए हैं उसके पास उसका गुड टाइटल आ जाता है। सेवंथ है सेल बाय अनपेड सेलर। अगर कोई ऐसा सेलर है जिसे अभी तक सारा पूरा प्राइस नहीं मिला है तो वो गुड्स को किसी थर्ड पार्टी को सेल कर सकता है। ये हमारी पूरी आगे कंसेप्ट है, एक पूरा कंसेप्ट है, तो इसे हम वहीं डिटेल में डिस्कस करेंगे। Sale under provision of other law, अगर लॉ के लॉ ने किसी को वो ऑर्डर दे दिया कि तुम्हें ये गुड्स की टाइटल इसे पास करना है तो वो उसे पास करना पड़ेगा और उसके पास गुड टाइटल आ जाएगा। अब आएगा performance of contract of sale. Performance कैसे होती है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल की, तो नंबर, अ, कैसे होती है, डिलीवरी जब हो जाती है तो उसे ही हम कहते हैं परफॉर्मेंस। डिलीवरी में क्या होता है, transfer of ownership, uh, goods from seller to buyer. Delivery duties of buyer and seller, तो बायर और सेलर की ड्यूटी क्या होती है, तो it is duty of seller to deliver, seller की ड्यूटी होती है कि गुड्स को डिलीवर करे और बायर की ड्यूटी होती है कि गुड्स को एक्सेप्ट कर ले। अब डिलीवरी से रिलेटेड कुछ रूल्स हैं, तो delivery, delivery of goods sold may be by doing anything which the party agrees to sell be treated as delivery. Delivery कैसे मानी जा सकती है, जो भी पार्टी माने कि अगर आप ये ट्रांसफर कर देते हैं या ये दे देते हैं तो ये हमारी डिलीवरी मान ली जाएगी, तो वो डिलीवरी मान ली जाती है। Second, effect of part delivery. A delivery of part in goods in progress of delivery of whole has the same effect for purpose of passing property as deliver of whole. अगर ये होता है कि कुछ गुड्स डिलीवर कर दिए गए हैं और कुछ डिलीवर करे रास्ते में हैं, तो उनको हम फिर एक तरीके से यही मान लेते हैं कि सारे गुड्स में ओनरशिप ट्रांसफर हो चुकी है, गुड्स डिलीवर हो चुके हैं।
थर्ड है buyer to apply for delivery. Apart from any express contract the seller is not bound to deliver them until buyer applies to delivery. जब तक बायर कहता नहीं है कि मेरे को इन गुड्स की डिलीवरी कर दो, तब तक सेलर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है उन गुड्स को डिलीवर करने की। फोर्थ है place of delivery. Goods sold are to be deliver at place at which the time of sale and goods agreed to be sold at delivered place which they are at time of agreement to sell. Place का कैसे पता लगेगा? तो बायर के अकॉर्डिंग बायर जहाँ चाहेगा वहाँ पर गुड्स को डिलीवर किया जाएगा। सेलर जो भी एक्सपेंस होगा उन्हें ले लेगा, लेकिन गुड्स को वहीं डिलीवर करके देगा। फिफ्थ है टाइम ऑफ डिलीवरी। अगर टाइम फिक्स्ड किया गया है तो उसके अकॉर्डिंग डिलीवरी दी जानी चाहिए, अगर टाइम फिक्स नहीं किया गया है तो रीजनेबल टाइम के अंदर डिलीवरी दे दी जानी चाहिए। सिक्स है goods in possession of third party. अगर गुड्स किसी थर्ड पार्टी की पोजीशन में है और वो बायर को कहता है कि हाँ मैं सेलर के बिहाफ पर डिलीवरी करूंगा, तो फिर वो गुड्स की डिलीवरी मान ली जाती है। सेवन्थ है time for tender of delivery. Demand और टेंडर ऑफ डिलीवरी में भी treated as ineffectual unless made at reasonable hour. किसी भी डिलीवरी का टाइम रीजनेबल आवर के अंदर होना चाहिए। अगर रीजनेबल आवर से अलग कोई डिलीवरी करता है तो हम उसे डिलीवरी इंक्लूड नहीं करेंगे। Express delivery, the express delivery must become borne by seller in absence of contract. अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तो एक्सपेंस हैंगे जो डिलीवरी के, वो कौन बियर करेगा? वो सेलर बियर करेगा उन एक्सपेंसेस को। नाइन्थ है डिलीवरी ऑफ रॉन्ग क्वांटिटी। अगर सेलर गलत क्वांटिटी डिलीवर कर देता है गुड्स की तो बायर के पास कुछ राइट होते हैं कि या तो अगर गुड्स कम डिलीवर किए गए हैं तो उतने गुड्स को एक्सेप्ट कर ले और उतने की ही पेमेंट करे। अगर गुड्स ज़्यादा डिलीवर हो गए हैं तो क्या होता है, या तो सारे गुड्स को एक्सेप्ट कर ले और एक्स्ट्रा गुड्स के लिए और जितने मंगाए थे उन सभी के लिए पेमेंट कर दे, या फिर अगर ज़्यादा गुड्स डिलीवर किए गए हैं तो जितने उसे चाहिए तो उतने रख ले, बाकी गुड्स को रिजेक्ट कर दे। ये सेलर के पास, बायर के पास राइट आ जाते हैं अगर रॉन्ग डिलीवरी क्वांटिटी डिलीवर हो जाती है। टेंथ है इंस्टॉलमेंट डिलीवरी। जब तक कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता तब तक बायर को ज़रूरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है कि वो डिलीवरी इंस्टॉलमेंट में ही ले। वो कह सकता है कि नहीं मेरे को इंस्टॉलमेंट में डिलीवरी नहीं चाहिए, मेरे को पूरी डिलीवरी एक साथ चाहिए। इलेवंथ है डिलीवरी टू कैरियर। अगर गुड्स कैरियर को डिलीवर कर दिए जाते हैं कि तुम इन्हें बायर तक ट्रांसफ़र कर देना, तो ये डिलीवरी मान ली जाती है। ट्वेल्थ अगर डिटरेशन ड्यूरिंग ट्रांसिट, अगर ट्रांसिट के दौरान गुड्स खराब हो जाते हैं तो लाइबिलिटी उस पर्सन की होती है जिसके पास उस टाइम पर ओनरशिप होगी। थर्टीन है buyer's right to examine the goods. Buyer के पास पूरा राइट होता है कि वो गुड्स को चेक कर सके जब उसके पास डिलीवरी हुई है कि गुड्स जैसे मंगवाए थे वैसे ही हैं या नहीं है।
Rules related to acceptance of delivery of goods. अब गुड्स की एक्सेप्टेंस से, डिलीवरी की एक्सेप्टेंस से रिलेटेड भी कुछ रूल्स हैं। तो number one, intimate the seller that he had accepted the goods. Buyer को सेलर को बताना पड़ेगा कि वो गुड्स को एक्सेप्ट कर रहा है। Does any act to good which is inconsistent with ownership of seller. Buyer कुछ ऐसा काम कर देता है जिससे ये लगता है कि अब गुड्स की ओनरशिप बायर के पास है ना कि सेलर के पास, तो वो एक्सेप्टेंस मान ली जाती है। थर्ड है retain the goods after lapse of time. Buyer seller ने टाइम दिया था कि अगर तुम्हें गुड्स रखने हो तो रख लेना, वरना इतने टाइम के अंदर वापस कर देना, और वो टाइम खत्म हो जाता है तो वो एक्सेप्टेंस मान ली जाती है गुड्स की डिलीवरी। आगे है buyer not bound to return rejected goods. अगर बायर कुछ गुड्स को रिजेक्ट कर देता है तो बायर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो उन्हें वापस सेलर तक पहुंचाए। अगर उसने सिर्फ सेलर को बता दिया कि हाँ मैं ये गुड्स रिजेक्ट कर रहा हूँ, तो फिर सेलर उन्हें अपने आप अपने पास तक लेकर आएगा, बायर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रहती है। Liability of buyer for neglecting और रिफ्यूजिंग डिलीवरी ऑफ गुड्स। अगर बायर मना कर देता है गुड्स की डिलीवरी लेने से तो बायर लायबल हो जाएगा कि डैमेजेस उसे कंपनसेट करना पड़ेगा सेलर को, ठीक है। ये हो गया आपका ट्रांसफर ऑफ डिलीवरी और पोजेशन, ये सारी चीज़ें हमने इसमें देख ली। अब देखते हैं आगे जो हमारी मेन टॉपिक रह गया है इसका अनपेड सेलर वाला, वो देखेंगे अब हम। और अभी तक बायर ने उसे उन गुड्स के लिए पेमेंट नहीं करी है तो उसे हम कहते हैं अनपेड सेलर। मतलब सेलर के पास राइट होता है कि वो बायर से अमाउंट के लिए क्लेम कर सके, तो वो कहलाता है अनपेड सेलर। डिफाइन दिया, one person is unpaid seller when the whole price has not been paid and seller had an immediate right for action of price, तो वो कहलाता है अनपेड सेलर। अब एक अनपेड सेलर के क्या क्या राइट होते हैं, तो गुड्स के अगेंस्ट क्या क्या राइट होते हैं। नंबर वन है सेलर्स लीन, मतलब कोई अगर कोई अनपेड सेलर है और उसके पास ही गुड्स पड़े हैं, उसने एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि गुड्स को बेच दिया है लेकिन अभी तक गुड्स उसी की पोजीशन में है, ऑनरशिप ट्रांसफर हो गई है, तो फिर और बायर ने अगर पेमेंट नहीं करी है तभी वो अनपेड सेलर रहता है, और तो फिर अनपेड सेलर के पास राइट होता है कि वो उन गुड्स की पोजीशन तब तक ना छोड़े जब तक उसे पूरा पैसा ना मिल जाए, ठीक है। ये होता है नंबर वन। पार्ट डिलीवरी में where unpaid seller has made part delivery, अगर अनपेड सेलर ने आधे गुड्स को भेज दिया है और आधे गुड्स अभी उसके पोजीशन में है और बायर ने पेमेंट नहीं करी है, तो वो उसके पास राइट होता है कि वो जो आधे गुड्स हैं उन्हें भी अपने पास ही रख सके जब तक उसे पूरी पेमेंट ना मिल जाए। टर्मिनेशन ऑफ लीन, लीन कब कब टर्मिनेट हो जाती है, when delivery of goods for value of without reserving right of disposal. मतलब लीन कब ये कब कब ये राइट ऑफ लीन जो सेलर है वो एक्सरसाइज नहीं कर सकता। जब उसने गुड्स को डिलीवर कर दिया हो बेली या कैरियर को कि ये गुड्स को तुम उसे बायर को डिलीवर कर दो और उसने राइट ऑफ डिस्पोजल उन पर नहीं रखा हो। सेकंड है when buyer lawfully obtain possession, अगर बायर लॉफुली पोजीशन को ऑब्टेन कर लेता है तो फिर seller right of lien exercise नहीं कर सकता है। और बाय वेवर, अगर वो खुद ही कह देता है कि हाँ मैं राइट ऑफ लीन एक्सरसाइज नहीं करूँगा तो फिर वो राइट ऑफ लीन एक्सरसाइज नहीं कर सकता। सेकंड क्या राइट होता है, right of stoppage in transit. अगर सेलर ने गुड्स को भेज दिया है, रास्ते में निकाल दिया है कि जाओ ये गुड्स को बायर के पास डिलीवर कर दो, और उसे अभी तक प्राइस नहीं मिला है और प्राइस नहीं मिलने से पहले ही वो जो बायर है वो इंसॉल्वेंट हो जाता है, तो सेलर के पास राइट होता है कि वो जो गुड्स उसने भेजे हैं रास्ते में जो गुड्स उन्हें रोक सके, उन्हें वो सेलर बायर तक ना पहुँचने दे। ये राइट होता है सेलर के पास। ड्यूरेशन ऑफ ट्रांजिट क्या होता है, तो goods are deemed to be in course of transit from time when they are delivered to carrier और बेली। ट्रांजिट में हम गुड्स को कम मान लेते हैं, जब भी हमने अगर गुड्स को कैरियर या बेली को भी डिलीवर कर दिया तो वो गुड्स ट्रांजिट में ही माने जाते हैं। If goods are rejected by buyer, buyer अगर कभी ऐसा होता है कि गुड्स बायर तक गए, बायर ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया, तो भी वो ट्रांजिट में माने जाते हैं। फोर्थ है when goods are delivered to ship, जब हम गुड्स जाने किससे, पानी के रास्ते जाने और हमने शिप के जो चार्टर्ड होता है उसे गुड्स डिलीवर कर दिए तो वो भी ट्रांजिट में माने जाएँगे। Where part delivery of goods made and और his agent the remainder of goods may stop in transit. अगर आधे गुड्स डिलीवर कर दिए गए हैं और आधे रास्ते में है तो वो भी गुड्स इन ट्रांजिट माने जाते हैं। How stoppage in transit affected, मतलब कब कब स्टॉपेज ऑफ ट्रांजिट को एक्सरसाइज नहीं किया जा सकता। Number one, the seller may exercise right by taking actual possession of goods और by giving notice to his claim to carrier और बेली। कैसे, मतलब इसको एक्सरसाइज कैसे किया जा सकता है, तो या तो वो खुद ही एक्चुअल पोजीशन ले ले जाके गुड्स की कि लाओ ये मैं ये इन गुड्स को मेरे को दे दो, ये बायर को ट्रांसफर नहीं करने, या फिर जिसे कैरियर या बेली को उसने गुड्स दिए हैं ट्रांसफर करने के लिए उसे वो नोटिस दे दे। सेकंड है when goods stop in transit and redeliver according to direction of seller. अगर गुड्स को ट्रांजिट में रोक दिया जाता है और फिर उन्हें किसी तीसरे पर्सन को डिलीवर करने के लिए कह दिया जाता है तो जो भी एक्सपेंसेस होंगे इस रीडिलीवरी के वो कौन बियर करेगा, वो सेलर बियर करेगा। डिफरेंस दिया है right of lien and right of stoppage in transit में, तो right of lien is retain possession. Right of lien में क्या होता है, जो हमारे पास पोजीशन है उसे हम अपने पास ही रखेंगे, रिटेन करके रखेंगे। Whereas right of stoppage in transit में जब आप स्टॉपेज इन ट्रांजिट राइट को एक्सरसाइज करते हैं तो आप क्या करते हैं, जिन गुड्स की पोजीशन आपके पास से जा चुकी होती है उन्हें आप दोबारा पोजीशन में लेते हैं, मतलब रीगेन करते हैं पोजीशन को।
सेकंड है seller should be in possession of goods under lien. Lien के अंदर सेलर के पास पोजीशन होती है गुड्स की, बट स्टॉपेज इन ट्रांजिट में सेलर के पास पोजीशन नहीं होती है। थर्ड है right of lien exercise even buyer is not solvent. Right of lien कभी भी एक्सरसाइज किया जाता है, अगर बायर इंसॉल्वेंट नहीं है तो भी उसे एक्सरसाइज किया जा सकता है, इंसॉल्वेंट है तो भी किया जा सकता है। लेकिन जो right of stoppage in transit है वो सिर्फ अगर बायर इंसॉल्वेंट हो गया है तभी आप एक्सरसाइज कर सकते हैं। फोर्थ है right of stoppage in transit begin when right of lien end. जब राइट ऑफ लीन खत्म हो जाता है, मतलब आप, आप उसे एक्सरसाइज नहीं कर सकते, तब आपके पास राइट आता है कि आप right of stoppage in transit को एक्सरसाइज कर सकें। फिफ्थ है right of lien end when goods out of possession of seller. Right of lien, right of lien कब खत्म हो जाता है? जब जो गुड्स सेलर के पास है पोजीशन में वो उसने डिलीवरी करने के लिए निकाल दिए। But right of stoppage in transit and deliver to buyer. और right of stoppage in transit कब खत्म हो जाता है? जब गुड्स बायर को डिलीवर हो जाए, फिर वो right of stoppage transit exercise नहीं कर सकता सेलर। इफेक्ट ऑफ सबसेल और प्लेज बाय बायर। अगर the right of lien और stoppage in transit is not affected by buyer selling और pledging the goods unless the seller has assented to it. अगर बायर ने गुड्स को बिना सेलर से परमिशन लिए और ओनरशिप लिए किसी थर्ड पर्सन को बेच दिए, तो भी बायर सेलर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है, वो राइट ऑफ लीन और right of stoppage in transit को एक्सरसाइज कर सकता है। एग्जेम्पशन है कि इसकी दो, जब सेलर एसेंट दे दे, अगर सेलर ने हामी भर दिया कि हाँ तुम इनके किसी और को ट्रांसफर कर सकते हो, तो फिर वो राइट ऑफ लीन और स्टॉपेज इन ट्रांजिट एक्सरसाइज नहीं कर सकता। और when document of title transfer to buyer, अगर डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल ट्रांसफर हो गया है बायर को और उसने फिर तीसरे पर्सन को कर दिया, तो फिर सेलर राइट ऑफ लीन और स्टॉपेज इन ट्रांजिट वो नहीं कर सकता, एक्सरसाइज नहीं कर सकता। अब इफेक्ट क्या होते हैं स्टॉपेज के? तो the contract of sale is not rescinded when the seller exercise right of stoppage in transit, buyer can ask for deliver on payment. जो कॉन्ट्रैक्ट है वो खत्म नहीं होता अगर आप स्टॉपेज इन ट्रांजिट का राइट एक्सरसाइज करते हो, बायर आपसे दोबारा गुड्स मांग सकता है पेमेंट करने के बाद। थर्ड आता है right of resale. Right of resale में क्या होता है, सेलर के पास राइट होता है कि वो जो गुड्स उसके पास हैं उन्हें किसी और पर्सन को बेच सके। कब कब बेच सकता है? तो when goods are perishable nature, अगर गुड्स पेरिशेबल नेचर के मतलब खराब हो सकते हैं और तो फिर हमें बायर को इन्फॉर्म करने की जरूरत नहीं है कि हम इसे बेच रहे हैं और हम उसे डायरेक्टली बेच सकते हैं। सेकंड है when he give notice to buyer for his intention, जब उसने नोटिस भी दे दिया हो कि गुड्स पेरिशेबल नेचर के नहीं है, लेकिन उसने नोटिस दे दिया कि अगर तुम मेरे को इतने टाइम तक पेमेंट नहीं करोगे तो मैं ये गुड्स किसी और को बेच दूंगा, और फिर भी बायर ने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया हो तो वो बेच सकता है, रिसेल कर सकता है। Third, where property in goods has not passed to buyer, the unpaid seller in addition is remedies are right of withholding delivery of goods. अगर गुड्स की प्रॉपर्टी बायर को ट्रांसफर नहीं हुई है तो सेलर के पास राइट होता है कि वो उन्हें रीसेल कर सकता है।
Fourth, when where an unpaid seller has to receive his right to lien stoppage in transit sell the good the subsequent buyer acquire the title against the original buyer. अगर अनपेड सेलर ने एक्सरसाइज किया है लीन या स्टॉपेज इन ट्रांजिट और गुड्स उसके पास आ गया और फिर उसने किसी थर्ड पर्सन को ट्रांसफर कर दिए, तो उस पर्सन के पास राइट आ जाता है गुड्स का। अब अगर right of unpaid seller against buyer, अभी तक हमने जो देखे वो थे right of unpaid seller against goods, मतलब वो गुड्स के साथ क्या क्या कर सकता है। तो हमने तीन देखे, right of lien, right of stoppage in transit और राइट फॉर रिसेल। अब अगर बायर के अगेंस्ट का क्या राइट आते हैं, तो number one suit for price, मतलब वो उसको, अ, प्राइस के लिए केस कर सकता है उस पर। सेकंड है suit for damages of non acceptance, अगर बायर गुड्स को एक्सेप्ट नहीं करता है तो वो उसे नॉन एक्सेप्टेंस के लिए भी जो भी डैमेजेस हुए हुए हैं उन गुड्स को एक्सेप्ट ना करने की वजह से वो सारे डैमेजेस क्लेम कर सकता है। थर्ड है repudiation of contract before due date, where buyer repudiate the contract before due date seller may treat the contract rescinded. अगर बायर कॉन्ट्रैक्ट को ड्यू डेट से पहले ही रिसाइंड कर देता है तो सेलर के पास राइट आ जाता है कि वो उसे कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म करे और उससे डैमेजेस क्लेम कर ले। फोर्थ है स्यूट फॉर इंटरेस्ट, मतलब where there is agreement between buyer and seller as to interest on price of, अगर बायर और सेलर के बीच में एग्रीमेंट है कि अगर तुमने दे, देरी से पेमेंट करी तो तुम्हें इंटरेस्ट देना होगा, तो फिर वो उसके लिए भी सूट केस फाइल कर सकता है अगर वो इंटरेस्ट पे नहीं करता है। अब remedies of buyer against seller, buyer के पास क्या क्या रेमेडीज होती हैं सेलर के अगेंस्ट, तो number one damages for non delivery, अगर सेलर डिलीवर गुड्स को डिलीवर नहीं कर पाया तो बायर उससे डैमेजेस क्लेम कर सकता है। सेकंड है स्यूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस, अगर सेलर ने गुड्स को डिलीवर करने से मना कर दिया तो बायर उस पर केस फाइल कर सकता है गुड्स को डिलीवर करवाने के लिए। Suit for breach of warranty, अगर बायर ने कोई वारंटी का ब्रीच किया है तो उसके लिए केस फाइल कर सकता है बायर। फोर्थ है repudiation of contract before due date, अगर सेलर कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट कर देता है ड्यू डेट से पहले तो बायर उसे कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करके उससे कंपनसेशन क्लेम कर सकता है। स्यूट फॉर इंटरेस्ट सेम वही पॉइंट है, अगर इंटरेस्ट की कोई बात हुई है और से, सेलर गुड डिलीवर नहीं कर पाया तो उसे फिर उतने टाइम के लिए इंटरेस्ट देना पड़ेगा बायर को। अब आता है हमारा एक topic auction sale. Auction sale क्या होता है? On auction sale is mode of selling property by inviting bid publicly and property is sold to highest bidder. इसमें क्या होता है, ये एक मोड हैगा प्रॉपर्टी, मतलब कोई भी ओनरशिप को ट्रांस सेल करने का, कोई भी प्रॉपर्टी को सेल करने का। कैसे बिडर बुलाए जाते हैं पब्लिकली, मतलब लोगों से बोली लगवाई जाती है एक तरीके से, और जो सबसे ज़्यादा बोली लगाता है उसे वो गुड्स बेच दिए जाते हैं, वो कहलाता है auction sale. Auctioneer is an agent governed by law of agency. ये करता कौन है? ऑक्शनर करता है, जो कि एक गवर्नमेंट का एजेंट होता है।
कुछ रूल्स हैंगे ऑक्शन सेल से, तो where goods are sold in lots, जब गुड्स लॉट में सेल किए जाएं तो सभी के लिए अलग-अलग कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल माने जाएंगे। सेकंड है completion of contract of sale. एक ये ऑक्शन सेल का कॉन्ट्रैक्ट कब कंप्लीट होता है, जब जो ऑक्शनर है वो अपना हैमर तीन बार मतलब फॉल कर दे, फॉल कर दे अपने हैमर को, तो वो ऑक्शन सेल कंप्लीट हो जाती है। सी है right to bid में भी रिजर्व्ड, राइट ऑफ बिड है फॉर रिजर्व किया जा सकता है सेलर के बिहाफ पर, मतलब यही यही लोग बिड कर सकते हैं, इनके अलावा कोई नहीं कर सकता। Where sale is not notified by seller, अगर सेलर के अकॉर्डिंग के बिना ही ऑक्शन सेल हो रही है तो ये लॉफुल सेल नहीं कहलाएगी, लॉफुल ऑक्शन सेल नहीं कहलाएगी। रिजर्व्ड प्राइस, सेलर प्राइस को रिजर्व्ड कर सकता है कि इतने से ज़्यादा पर ही बिड लगनी चाहिए, इससे कम पर बिड हुई तो मैं सेल नहीं करूंगा। प्रिटेंडेड बिडिंग, अगर सेलर प्रिटेंडिंग बिडिंग करता है, मतलब प्राइस बढ़ाने के लिए अपने कुछ लोगों से बिडिंग करवाता है जानबूझकर, तो वो वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हो जाता है। इंक्लूजन ऑफ इंक्रीज और decrease taxes in contract of sale. अब कई बार क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल बनने के बाद टैक्सेस में कुछ चीज चेंजेस आ जाते हैं, तो उसका क्या इफेक्ट होता है, where after contract has been made but before it is performed tax revision take place, then without any stipulation of payment of tax the party would become entitled to readjust price of goods accordingly. The buyer would have to pay the increased price where tax increase and may decre-, derive the benefit of reduction. कई बार क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल बन गया और लेकिन अभी उसकी परफॉर्मेंस नहीं हुई, नहीं हुई है, मतलब गुड्स ट्रांसफर नहीं हुआ है, और तभी टैक्सेस में कुछ चेंज आ जाता है, जिससे या तो टैक्सेस के प्राइस, गुड्स के प्राइस बढ़ जाएं या गुड्स के प्राइस कम हो जाएं। तो अगर गुड्स के प्राइस बढ़ते हैं तो बाय-, बायर को वो बढ़े हुए प्राइस पे करने पड़ते हैं, और अगर गुड्स के प्राइस कम हो जाते हैं तो बायर को उसका बेनिफिट मिल जाता है। तो देखिए दोस्तों, इसी के साथ ही हमारा complete sales of goods act को मैंने आज की वीडियो में वन शॉट रिवीजन में कंप्लीट कर लिया है। आज के लिए इतना ही। मे बी ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत बहुत ज़्यादा यूजफुल रही होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आपको इनके नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, उसका लिंक कम्युनिटी पोस्ट में पिन किया गया है, वहाँ से फिर आपको नोट्स इसके अवेलेबल हो जाएंगे। आज के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी आगे के कंटेंट के साथ। तब तक के लिए आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.